बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम YouTube viewers, welcome back to my channel hot and tasty. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो FingerFish की है और बहुत ही इजी और Delicious रेसिपी है। चलें हम स्टार्ट करते हैं। मैंने सबसे पहले FingerFish ली हुई है स्ट्रिप्स में, और आप चाहें तो कोई भी शेप ले सकते हैं, लेकिन FingerFish स्ट्रिप्स में ही अच्छी लगती है। ये देखें, इस तरह मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं। अब मैं इसकी एक ड्रेसिंग बनाऊंगी बहुत ज़बरदस्त सी। मैंने सिरका लिया है one tablespoon, soya sauce add करूँगी मैं वन टेबल स्पून, नमक जाएगा हस्ब ज़ायका, पिसी हुई काली मिर्चें जाएंगी वन टेबल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्चें जाएंगी वन टीस्पून, लहसुन का पेस्ट जाएगा वन टेबल स्पून। और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं और इसको हम करेंगे मिक्स। लास्ट इंग्रेडिएंट हमारा जाएगा tomato ketchup है फोर टेबल स्पून। और इस ड्रेसिंग को मैं अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद FingerFish को इसमें ड्रेसिंग में ऐड कर देती हूँ और इसको हम मैरिनेट करेंगे एटलीस्ट वन आवर। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं इस ड्रेसिंग के साथ, ताकि इसमें जो स्पाइसेस हैं वो बहुत अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएं। ये देख रहे होंगे आप कितनी अच्छी मैरिनेशन हो रही है। इसको हम फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए। अब ये हमारा एक घंटे के लिए, ताकि हमारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाए मैरिनेशन का। ये हमारी मैरिनेट हो गई है वन आवर के लिए। अब मैं एग्स लूँगी टू, दो मीडियम साइज़ के मैंने एग्स ले लिए हैं। इसको मैं करती हूँ विस्क।
ये हमारे एग्स जो हैं, अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पिसी हुई काली मिर्चें वन टीस्पून, नमक जाएगा हस्ब जायका, और इसको विस्क करूँगी अच्छी तरह से। अब मैदा लिया मैं वन एंड हाफ कप और इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें डाली हैं वन टीस्पून और इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब मैं स्ट्रिप्स को जो है डस्ट करूँगी इसमें अच्छी तरह से। आप इसको कोट कर लें। एग के बैटर में इसे डिप करेंगे और इसको हम ब्रेड क्रम्स मैंने लिए हैं वन कप। इस तरह हम इसको कोट करते जाएंगे और ब्रेड क्रम्स में लगा के रखते रहेंगे एक प्लेट में। अच्छी तरह से इसको प्रेस कर लें। अब मैंने ऑयल फॉर फ्राइंग लिया है और इसको हम डीप फ्राई करेंगे। बहुत ही Delicious लगती है ये और सर्दियों के लिहाज से बहुत अच्छी होती है Fish. वैसे भी वाइट मीट का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। ये देखें हमारा फर्स्ट बैच जो है ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है। गोल्डन कलर में जब हो जाए तो हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे करना है क्योंकि जो Fish है वो बहुत जल्दी टेंडर हो जाती है। ये देखिए हमारे गोल्डन कलर में ऑलमोस्ट सब चेंज हो गए हैं। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब मैं इसमें जो है सेकंड बैच अपना डाल देती हूँ Fish का। ये हमारा सेकंड बैच चला गया।
बहुत ही Delicious लगती है ये रेसिपी और बहुत ही जूसी और टेंडर ये Fish बनती है। ये देखें हमारी, हमने इस तरह सेट कर लिए, FingerFish हमारी रेडी हो गई है और आप french fries के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। अब मैं आप इसे कट करके दिखाऊंगी कि ये कैसी लग रही है। देखें कितनी जूसी और टेंडर सी हुई भी है ये, हमारी बड़ी ज़बरदस्त सी लग रही है Fish. अगर उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल HotAndTasty को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलूँगी मैं एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।